दोस्तों, आज जो कहानी आप सुनने वाले हैं वो है शर्लक होम्स सीरीज़ की और कहानी का नाम है द एडवेंचर of the illustrious client. अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और सभी नए और पुराने श्रोताओं से रिक्वेस्ट है कि वो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। सिर्फ यही एक ऐसा चैनल है जिस पर आपको शर्लक होम्स की ऑलमोस्ट सारी कहानियाँ और नॉवेल्स हिंदी में सुनने को मिलते हैं। तो प्लीज़ ये मेरी रिक्वेस्ट है कि आप इन वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। तो आइए बिना देर किए शुरू करते हैं कहानी। अब इससे कोई नुकसान नहीं हो सकता। ये जवाब था शर्लक होम्स का, जो उसने मेरे उस सवाल के जवाब में दिया था जो मैंने नीचे लिखे केस को पब्लिश करने के बारे में पिछले दस सालों में उससे दसवीं बार पूछा था, और इस तरह मुझे एक ऐसी घटना को पब्लिश करने की मंजूरी मिल गई थी जो कई दृष्टियों से मेरे दोस्त के जासूसी जीवन की सबसे महत्वपूर्ण घटना थी। होम्स को और मुझे स्टीम बाथ लेने का बड़ा शौक था। मैंने कई बार देखा था कि शरीर को सुखाने वाले कमरे की आनंददायक शिथिलता में शरीर से निकलते हुए धुएं के बीच होम्स थोड़ा कम चंचल और बहुत ज़्यादा इंसानी बन जाता था। नॉर्थम्बरलैंड एवेन्यू वाली बिल्डिंग की दूसरी मंजिल पर एक एकांत कोने में दो काउच पास पास पड़े हुए थे और तीन दिसंबर 1902 को, जिस दिन से मेरी ये कहानी शुरू होती है, हम दोनों उन काउचों पर पड़े हुए थे। मैंने उससे पूछा था कि क्या उसके दिमाग में कोई बात चल रही है और इसके जवाब में उसने अपने ऊपर ढकी हुई चादर में से अपनी लंबी पतली बाँह निकालकर पास टंगे हुए अपने कोट के अंदर की जेब से एक लिफाफा निकाला था। उस चिट्ठी को मुझे पकड़ाते हुए उसने कहा था, हो सकता है ये कोई तुनक मिजाज अपने आप को बहुत बड़ा समझने वाला बेवकूफ़ हो, और या फिर ये हो सकता है कि ये किसी की ज़िंदगी और मौत का सवाल हो। वैसे जितना इस कागज़ में लिखा हुआ है उससे ज़्यादा मुझे कुछ पता नहीं है वॉटसन। ये चिट्ठी कार्लटन क्लब से भेजी गई थी और इसके ऊपर कल शाम का समय लिखा था। चिट्ठी इस प्रकार थी: sir James Damery mister Sherlock Holmes को नमस्कार कहता है और कल साढ़े चार बजे उनसे मिलने आएगा। सर जेम्स का ये भी निवेदन है कि जिस मामले में वो मिस्टर होम्स से राय लेना चाहता है वो बड़ा ही नाजुक और बड़ा ही महत्वपूर्ण मामला है, इसीलिए उसे विश्वास है कि मिस्टर होम्स ये भेंट करने का मौका देने की पूरी कोशिश करेंगे और कार्लटन क्लब को फ़ोन करके इसकी पुष्टि कर देंगे। मेरे कागज़ लौटाने पर होम्स ने कहा, अब ये बताने की तो ज़रूरत ही नहीं है वॉटसन कि मैंने इसकी पुष्टि कर दी है। वैसे क्या तुम इस डेमरी नाम के आदमी के बारे में कुछ जानते हो? मैंने जवाब दिया, बस इतना ही जानता हूँ होम्स कि ये नाम बड़े लोगों में काफ़ी फेमस है। तब तो मैं तुम्हारी जानकारी कुछ और बढ़ा सकता हूँ वॉटसन। इस आदमी की ये शोहरत है कि जो नाजुक मामले अखबारों की पहुंच से परे रखने हों ये आदमी उनका इंतज़ाम कर सकता है। तुम्हें हैमरफोर्ड के वसीयतनामे वाले मामले में सर जॉर्ज लुइस से इसकी बातचीत की घटना याद होगी। ये बड़ा ही दुनियादार आदमी है और इसके अंदर कूटनीति के गुण कूट कूट कर भरे हुए हैं। और इसीलिए मुझे पूरी उम्मीद है कि वाकई ये कोई मामूली मामला नहीं है, बल्कि इसे हमारी मदद की सचमुच ज़रूरत है। इससे मुलाकात का टाइम है साढ़े चार बजे। तुम्हें भी उस वक्त मेरे साथ ही रहना है, वॉटसन। मैं उस समय क्वीन एन स्ट्रीट में अपने अलग कमरे में रहता था, लेकिन निश्चित समय से पहले मैं बेकर स्ट्रीट पहुँच गया। ठीक साढ़े चार बजे कर्नल सर जेम्स डेमरी के आने की सूचना मिली। उसका वर्णन करने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि उस लंबे चौड़े ईमानदार व्यक्तित्व, उस चौड़े सफाचट चेहरे और उससे बढ़कर उस मीठी मधुरवाणी की बहुतों को याद होगी। उसकी भूरी आयरिश आंखों से स्पष्टवादिता चमक रही थी और उसके चंचल मुस्कुराते हुए होठों पर खुशमिजाजी की लहर दौड़ रही थी। उसके चमकते हुए हैट, उसके काले कोट, यहाँ तक कि उसके काले सैटिन के मफलर में लगे हुए पिन से लेकर वार्निश से चमकते हुए जूतों पर पड़ी लेवेंडर की बूंदों तक, हर छोटी से छोटी चीज़ से ये जाहिर हो रहा था कि कपड़े पहनने में कितनी ज़्यादा सावधानी बरती गई है। ठीक वही बात जिसके लिए वो मशहूर था। उसने बड़ी ही नम्रता से कहा, यहाँ डॉक्टर वॉटसन के होने की तो मुझे पूरी उम्मीद थी ही। उनकी मदद की भी हमें बड़ी ज़रूरत हो सकती है, क्योंकि मिस्टर होम्स, इस बार हमें एक ऐसे आदमी से निपटना है जिसके लिए मार काट बाएं हाथ का खेल है और जो किसी भी बात से डरता घबराता नहीं है। मैं तो यहाँ तक कह सकता हूँ कि पूरे यूरोप में उससे खतरनाक आदमी और कोई नहीं है। होम्स ने थोड़ा मुस्कुराते हुए कहा, मेरा ऐसे कई विरोधियों से वास्ता पड़ चुका है जिनके बारे में ऐसे ही शब्द कहे जाते थे। क्या आप सिगरेट पीना पसंद करेंगे? नहीं तो मैं अपना सिगार जलाने के लिए माफ़ी चाहता हूँ। अगर आपका ये आदमी स्वर्गीय प्रोफेसर मोरियार्टी या जीवित कर्नल सेबेस्टियन मोरान से भी अधिक खतरनाक है तो वो वाकई मुकाबला करने लायक है। वैसे क्या मैं उसका नाम जान सकता हूँ? कर्नल डेमरी ने कहा, क्या आपने बैरन ग्रुनेर का नाम सुना है? कहीं आप उस ऑस्ट्रियन हत्यारे की बात तो नहीं कर रहे हैं? होम्स ने पूछा। कर्नल डेमरी ने हंसते हुए अपने दस्तानों वाले हाथ ऊपर उठाए और बोले, आपसे कोई नहीं जीत सकता मिस्टर होम्स, कमाल कर दिया। तो आपने उसे पहले ही हत्यारों की कैटेगरी में रखा हुआ है। जी हाँ कर्नल, ये मेरा बिजनेस ही है कि पूरे यूरोप के इस तरह के लोगों का पता लगाता रहूं। वैसे भी भला ऐसा कौन सा आदमी होगा जिसने प्राग में हुई घटनाओं की खबर पढ़ी हो और फिर उसे इस आदमी के जुर्म के बारे में कोई संदेह रह गया हो। वो तो एक मामूली से कानूनी नुक्ते और एक गवाह की संदेहजनक मौत के कारण वहां से बच निकला था। स्प्लूगन दर्रे में जो तथाकथित दुर्घटना हुई थी उसमें उसने अपनी पत्नी को मार डाला। इस बात का मुझे उतना ही पक्का यकीन है जितना कि उसे ये काम करते हुए अपनी आंखों से देखने पर होता। मुझे ये भी पता था कि वो इंग्लैंड आ गया है और मन ही मन मुझे ये भी लग रहा था कि देर सवेर वो मेरे लिए कोई ना कोई केस पेश कर ही देगा। अच्छा तो ये बताइए कर्नल, ये बैरन ग्रुनेर किस काम में लगा हुआ है? मेरे ख्याल से वो पुराना केस तो फिर से नहीं खड़ा हुआ होगा।
नहीं मिस्टर होम्स, ये उससे भी गंभीर मामला है। जुर्म का बदला लेना महत्वपूर्ण बात है, लेकिन उसे रोकना और भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। एक भयंकर घटना मिस्टर होम्स, एक भीषण परिस्थिति अपनी आंखों के सामने बनते हुए देखना, उसके आखिरी नतीजों को साफ साफ समझते होना और फिर भी उसे रोकने के लिए कुछ भी ना कर पाना बड़ी ही भयानक बात होती है। क्या कोई इंसान इससे ज़्यादा मुसीबत में कभी पड़ सकता है? शायद नहीं, होम्स ने कहा। तब तो आपको उस आदमी से हमदर्दी ही होगी जिसको ऐसी हालत से निकालने के लिए मैं कोशिश कर रहा हूँ। ओह, मुझे नहीं पता था कि आप केवल मीडिएटर हैं। तो असली क्लाइंट कौन है? होम्स ने पूछा। देखिए मिस्टर होम्स, मेरी रिक्वेस्ट है कि आप इस सवाल पर जोर ना दें। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि मैं उस आदमी को ये भरोसा दिला सकूं कि उसके नाम को इस मामले में किसी भी तरह से घसीटा नहीं जाएगा, ताकि उसके नाम पर कोई धब्बा ना लग पाए। उसका उद्देश्य पूरी तरह से जेन्युइन और बहादुरी से भरा है, लेकिन वो अज्ञात रहना चाहता है। अब ये कहने की तो ज़रूरत ही नहीं कि आपकी फ़ीस आपको मिल जाने की पक्की गारंटी है और आपको कुछ भी करने की पूरी आज़ादी होगी। तो फिर ऐसे में असली आदमी के नाम से आपको क्या लेना है? आप आम खाइए ना, पेड़ क्यों गिनते हैं? होम्स ने जवाब दिया, मुझे अफसोस है कर्नल, मेरे पास जितने भी केस आते हैं उनमें एक ही तरफ रहस्य छिपा होता है, लेकिन यहाँ दोनों सिरों पर रहस्य है और इसीलिए ऐसे मामले मुझे थोड़े मुश्किल लगते हैं। मुझे डर है मिस्टर जेम्स कि मैं ये मामला नहीं ले सकता। ये सुनकर हमारा मेहमान थोड़ा परेशान हो गया। उसके चेहरे पर निराशा और उदासी छा गई। फिर उसने कहा, मिस्टर होम्स, आप अपने काम का नतीजा नहीं समझ सकते। आपने मुझे बड़ी ही गंभीर दुविधा में डाल दिया है। मैं इस बात से पूरी तरह से निश्चित हूँ कि अगर मैं सारी बातें खोलकर आपके सामने रख सकता तो ये केस हाथ में लेने पर आपको गर्व ही महसूस होता, लेकिन मैं वचन दे चुका हूँ जिसके कारण वो सारी बातें खोलकर आपके सामने नहीं रख सकता। क्या आप मुझे वो सब बातें पेश करने का मौका देंगे जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ? हाँ ज़रूर कर्नल, लेकिन ये समझ लीजिए कि मैं पहले से कोई प्रॉमिस नहीं कर सकता। जी हाँ, वो मैं आपकी बातों से अच्छी तरह समझ गया हूँ मिस्टर होम्स। अब मैं आपको बताता हूँ। क्या आपने जनरल डी मेरविल का नाम सुना है? डी मेरविल, वही जो खैबर पास की लड़ाई में फेमस हुए थे। हाँ, मैंने उनका नाम सुना है। उनकी एक लड़की है mister Holmes, Violet de Merville. जवान है, पैसे वाली है, सुंदर है, मतलब हर तरह से लाजवाब है। उस सुंदर और भोली लड़की को हम एक बदमाश के चंगुल से बचाने की कोशिश कर रहे हैं। ओह, समझा। तो इसका मतलब इस बैरन ग्रुनेर ने उसे अपने जाल में फांस लिया है।
जी हाँ, जैसा कि आपने सुना ही होगा, ये आदमी बैरन ग्रुनेर असाधारण रूप से हैंडसम है और उसकी चाल ढाल बड़ी ही मोहक है। उसका बोलने का स्टाइल भी ऐसा है कि औरतें उसकी दीवानी हो जाती हैं और उसकी बातों में रोमांस और रहस्य का ऐसा मिश्रण होता है जो औरतों के लिए बहुत ही अट्रैक्टिव होता है। कहते हैं कि जो भी औरत उससे मिलती है वो उसके पीछे पागल हो जाती है और उसने इसी बात का बहुत बार फ़ायदा उठाया है। लेकिन इस तरह के आदमी की मिस वॉयलेट डी मेरविल जैसी कुलीन औरत से मुलाकात कैसे हुई? होम्स ने पूछा। असल में भूमध्य सागर में सैर सपाटे के लिए जाने के समय उनकी ये मुलाकात हुई। सफ़र पर सब चुने हुए ही लोग थे। सबने अपना अपना किराया खुद दिया था। बात ये थी कि ऑर्गेनाइजर्स को बैरन की असलियत का पहले पता ही नहीं चला। वो बदमाश उस सफ़र पर मिस वॉयलेट से हिलमिल गया और उसने उनके ऊपर ऐसी मोहिनी डाल दी कि अब वो उनके दिल पर पूरी तरह से छा गया है। सिर्फ इतना कहना ही काफ़ी नहीं होगा कि मिस वॉयलेट उससे प्रेम करती है। असल में वो उसमें पूरी तरह से डूब चुकी है। वो उसके लिए जान भी देने को तैयार है। उससे अलग उसके लिए इस धरती पर सब कुछ बेकार है। उसके खिलाफ एक शब्द भी सुनना नहीं चाहती। उसे इस पागलपन से निकालने के लिए हर संभव कोशिश की गई, लेकिन सब बेकार। मोटे रूप में ये समझ लीजिए कि वो अगले महीने उससे शादी करना चाहती है। अब मिस वॉयलेट बालिग हैं और उनका जो इरादा होता है वो इतना पक्का होता है कि एक बार जो ठान लेती हैं उसे करके ही रहती हैं। इसीलिए अब हमें समझ में नहीं आ रहा है कि उनको कैसे रोका जाए। होम्स ने एक पल सोचकर सवाल किया, क्या उसे ऑस्ट्रिया वाले कांड के बारे में पता है? जी हाँ, यही तो परेशानी है। उस धूर्त बदमाश ने अपने पिछले जीवन की सारी भद्दी मशहूर घटनाएं उसे सुना दी हैं, लेकिन ऐसे ढंग से सुनाई हैं जैसे वो खुद बेचारा निर्दोष शहीद हो और दोषी कोई और। वो उसकी बातों को पूरी तरह से सच मानती है और किसी दूसरे की बात सुनना ही नहीं चाहती। मैं आपकी बात समझ गया हूँ कर्नल, लेकिन एक बात आपको बता दूं कि आपने अनजाने में ही अपने असली क्लाइंट का नाम मेरे सामने उजागर कर दिया है। वो आदमी निस्संदेह जनरल डी मेरविल ही हैं। हमारा मेहमान कुर्सी में बेचैनी से हिला, फिर बोला, ऐसा कहकर मैं आपको धोखा दे सकता हूँ मिस्टर होम्स, लेकिन ये बात सच नहीं होगी। जनरल डी मेरविल का दिल बिल्कुल टूट चुका है। इस घटना से उस बहादुर सैनिक का हौसला एकदम पस्त हो गया है। वो अपने होशो हवास खो बैठा है और वो इतना कमज़ोर हो गया है कि उसका शरीर अब कांपने लगा है। वो इस पावरफुल ऑस्ट्रियन बदमाश का मुकाबला करने में बिल्कुल असमर्थ है। लेकिन मुझे जिसने यहाँ भेजा है वो जनरल खुद नहीं, बल्कि उनका एक पुराना दोस्त है जो बहुत सालों तक जनरल का घनिष्ठ मित्र रहा है और उनको इस लड़की की भलाई में तभी से दिलचस्पी है जब वो एक छोटी बच्ची थी। वो इस तरह से उसकी ज़िंदगी बर्बाद होते हुए नहीं देख सकते। अब ये केस ऐसा भी नहीं है जिस पर स्कॉटलैंड यार्ड कोई कार्यवाही कर सके, तो उन्होंने ही ये सुझाव दिया कि इस मामले में आपको बुलाया जाए।
और इसमें सबसे पहली शर्त यह थी कि उनको पर्सनली इस मामले में ना डाला जाए। मिस्टर होम्स, मुझे इस बात पर ज़रा भी शक नहीं है कि आपके अंदर जो योग्यता है उससे आप मेरे असली क्लाइंट का आसानी से पता लगा सकते हैं, लेकिन मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि कृपा करके आप ऐसा ना करें और उस अज्ञात व्यक्ति को अज्ञात ही रहने दें। होम्स थोड़ा मुस्कुराया और बोला, ठीक है, इस बात का वचन मैं आसानी से दे सकता हूँ और इतना और कहूँगा कि आपकी ये समस्या मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रही है और मैं इस केस को हाथ में लेने के लिए तैयार हूँ। आपसे फिर कभी संपर्क करना हो तो कैसे कर सकता हूँ? जी, आपको कार्लटन क्लब से मेरा पता चल जाएगा और अगर अचानक कोई ज़रूरत आ पड़े तो ये मेरा प्राइवेट टेलीफोन नंबर है। होम्स ने नंबर नोट कर लिया और खुली हुई डायरी अपने घुटने पर रखे मुस्कुराता हुआ बैठा रहा। इस समय बैरन का एड्रेस क्या है? कर्नल ने बताया। वो इस समय किंगस्टन के पास वर्नन लॉज में रह रहा है। ये एक बहुत बड़ा मकान है। सट्टे में उसका कुछ अच्छा मोटा दाम लगा है और अब उसके पास काफ़ी पैसा आ गया है और इसीलिए वो और भी ज़्यादा खतरनाक हो गया है। क्या इस समय वो इसी घर पर है? जी हाँ। आपने उसके बारे में अभी तक जो कुछ मुझे बताया है, क्या उसके अलावा आप कोई और जानकारी भी दे सकते हैं? होम्स ने पूछा। जी हाँ, उसके शौक काफ़ी खर्चीले हैं। वो घोड़ों का बहुत शौकीन है। कुछ समय तक हर्लिंगम में पोलो खेलता रहा है, लेकिन उसके बाद प्राग वाले कांड का चारों तरफ शोर मच गया और उसे वहां से भागना पड़ा। उसे किताबें और फोटोज़ कलेक्ट करने का भी शौक है। आर्ट में उसकी बहुत दिलचस्पी है और आर्टिस्टिक चीज़ों का वो एक बहुत बड़ा पारखी है। मेरे ख्याल से चाइना के कांच के बर्तनों का वो माना हुआ विद्वान है और उसने इस सब्जेक्ट पर एक किताब भी लिखी है। होम्स ने अपने घुटनों को उंगलियों से थपथपाते हुए कहा, सारे बड़े बड़े जुर्म करने वालों में शायद ऐसा ही होता है। मेरा पुराना दोस्त चार्ली पीस बेला बजाने में बड़ा ही उस्ताद था। वेन राइट भी ऊंचे दर्जे का कलाकार था और ऐसे और भी बहुत सारे नाम मैं गिना सकता हूँ। खैर छोड़िए, ऐसा कीजिए मिस्टर जेम्स, आप अपने क्लाइंट से कह दीजिए कि मैंने इस केस पर काम करना शुरू कर दिया है। फिलहाल इससे ज़्यादा मैं और कुछ नहीं कह सकता। जानकारी हासिल करने के मेरे पास मेरे अपने कुछ निजी तरीके हैं और मुझे भरोसा है कि इस गुत्थी को सुलझाने का कोई ना कोई तरीका मुझे मिल ही जाएगा। हमारे मेहमान के चले जाने के बाद होम्स इतनी देर तक गहरे विचारों में डूबा रहा कि मुझे ऐसा लगा कि शायद वो मेरे वहां होने की बात को भूल ही गया है। लेकिन आखिर में काफ़ी देर बाद वो इस दुनिया में फिर से वापस आ गया। अच्छा तो वॉटसन, क्या ख्याल है, हमें कहाँ से शुरू करना चाहिए? मेरे ख्याल से होम्स, अगर तुम उस लड़की से मिलो तो अच्छा रहेगा। माय डियर वॉटसन, अगर उसका बेचारा बूढ़ा निराश पिता उसे नहीं समझा सका तो मैं एक अजनबी उसे क्या समझा पाऊंगा। लेकिन फिर भी जब और सारी कोशिशें बेकार हो जाएंगी तब इस सुझाव पर अमल करने की सोचूंगा। फिलहाल मेरा ख्याल है कि हमें एक दूसरे ही रास्ते से चलना चाहिए। शायद शिनवेल जॉनसन से इस बारे में कुछ मदद मिल सके।
यहाँ मैं अपने पढ़ने वालों को ये बता दूं कि शिनवेल जॉनसन कौन है। अपनी पिछली कुछ कहानियों में मुझे उसके बारे में उल्लेख करने का कोई मौका नहीं मिला, क्योंकि मैंने अपने दोस्त के पिछले दिनों के कामों से जुड़ी घटनाएं ज़्यादा करके नहीं लिखी हैं। मुझे दुख के साथ कहना पड़ता है कि ये जॉनसन पहले एक बहुत ही खतरनाक बदमाश के रूप में मशहूर हुआ था और पार्कहर्स्ट में उसने दो बार जेल भी काटी थी। आखिर में उसे अपने कामों पर पछतावा हुआ और वो होम्स के साथ मिलकर लंदन की लंबी चौड़ी अपराधियों की दुनिया में उसके एजेंट के रूप में काम करने लगा। वो ऐसी जानकारियां हासिल कर लेता था जो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट सिद्ध होती थी। अगर जॉनसन पुलिस का दलाल होता तो उसकी पोल जल्दी ही खुल गई होती, लेकिन क्योंकि वो ऐसे केसेस से संबंध रखता था जो सीधे तौर पर अदालतों में नहीं आते, इसीलिए उसके साथियों को कभी उसकी असलियत का पता नहीं चल पाया। दो बार सज़ा पाने का गौरव उसके पास होने के कारण उसे हरेक नाइट क्लब, रैन बसेरों और शहर के जुए के अड्डों में घुसने की पूरी सहूलियत थी और उसकी पैनी नज़र और तेज़ दिमाग ने उसे जानकारी हासिल करने के लिए एक बेमिसाल एजेंट बना दिया था। अब Sherlock Holmes उसी से मदद लेने की बात सोच रहा था। मैं वो सारी हलचलें नहीं देख पाया जो मेरे दोस्त ने इस घटना के तुरंत बाद की, क्योंकि मैं अपने डॉक्टरी के कामों में बिजी था। लेकिन उस दिन मैं एक जगह और टाइम फिक्स करके शाम को सिम्पसन्स में उससे मिला, जहां वो सामने की खिड़की में एक छोटी मेज़ के पास बैठा था। जो कुछ अब तक हो चुका था उसका कुछ हिस्सा उसने मुझे बताया। वो बोला, जॉनसन उसकी खोज करता हुआ घूम रहा है। संभव है कि छिपी दुनिया के अंधेरे कोनों में कोई कूड़ा कचरा मिल जाए, क्योंकि वहां नीचे अपराध की अंधेरी जड़ों में ही हमें इस आदमी के भेद ढूंढने होंगे। लेकिन होम्स, अगर मिस वॉयलेट उन बातों को स्वीकार कर ही नहीं रही जो उसे पहले से मालूम है, तो तुम्हारे कुछ खोज लेने से वो अपने उद्देश्य से पीछे क्यों हट जाएगी? क्या पता वॉटसन, औरत का दिल और दिमाग मर्द के लिए अनबूझ प... मर्द के लिए अनबूझ पहेली की तरह है। हो सकता है हत्या को मामूली चीज समझकर माफ कर दिया जाए, लेकिन कोई मामूली सा जुर्म उसका मन बदल दे। बैरन ग्रुनेर ने मुझसे कहा था। एक मिनट होम्स, उसने तुमसे कहा था मतलब तुम उससे मिल चुके हो? अरे हाँ हाँ वॉटसन, असल में बात यह है कि मैंने तुम्हें अपनी योजना बताई नहीं थी। असल में मुझे अपने जोड़ीदारों से आमना सामना करने का शौक है। मैं इन लोगों की आंखों से आंखें मिलाकर उनसे बात करके खुद ये जानना चाहता हूँ कि वो किस मिट्टी के बने हैं। जॉनसन को हिदायतें देने के बाद मैं टैक्सी करके किंगस्टन पहुंच गया था और वहीं पर बैरन से मेरी मुलाकात हुई। बड़ी ही खुशमिजाजी से वो मुझसे मिला था। ओह, क्या उसने तुम्हें पहचान लिया? इसमें कोई मुश्किल बात थी ही नहीं वॉटसन, क्योंकि मैंने अपना कार्ड पहले ही अंदर भेज दिया था।
और तुम्हें पता है, वो एक बहुत ही बढ़िया दुश्मन निकला, बिल्कुल बर्फ की तरह भावहीन और तुम्हारे किसी फैशनेबल मरीज की तरह जबान का मीठा और फर्नियल सांप की तरह जहरीला। ऊपर से देखने पर वो आपको अपना सबसे सगा और बड़ा ही प्यारा सा दोस्त दिखाई देगा, लेकिन उसके पीछे मौत की क्रूरता छिपी रहती है। मैं बहुत खुश हूँ वॉटसन कि इस आदमी से मेरा वास्ता पड़ा है। अच्छा होम्स, तुमने ये कहा कि वो तुमसे बड़ी खुशमिजाजी से मिला, तो ये तो बताओ कि तुम्हारी उससे क्या क्या बातें हुई। बिल्कुल वॉटसन, वो मुझे उतनी ही खुशी से मिला जितनी खुश वो बिल्ली होती है जिसके सामने उसका शिकार चूहा उसके पंजे में फंसा पड़ा होता है। उसने मुझसे मिलते ही सबसे पहले कहा, मिस्टर होम्स, मैं सोच ही रहा था कि देर सवेर आपसे मुलाकात होगी ही। आपको जनरल डी मेरविल ने अपनी लड़की वॉयलेट से मेरी शादी रुकवाने की कोशिश करने के लिए इस काम पर लगाया है, है ना? मैंने स्वीकार कर लिया। फिर वो बोला, मेरे दोस्त, इस काम में फंसकर तुम खुद ही अपने नाम पर कालिख लगवाने में जुट गए हो। ये ऐसा मामला नहीं है जिसमें तुम किसी भी तरह से सफल हो पाओगे। ये काम तुम्हारे लिए एकदम नीरस होगा और ऊपर से तुम्हें खतरा अलग से रहेगा। इसीलिए मेरी बड़ी ही दोस्ताना सलाह है तुमको कि तुम फौरन इस काम से अपना हाथ खींच लो। इस पर मैंने उसे जवाब दिया, अजीब बात है बैरन, ठीक यही सलाह मैं तुम्हें देना चाहता था। देखो बैरन, मैं तुम्हारी दिमागी ताकत की बड़ी इज्जत करता हूँ और तुम्हारी पर्सनैलिटी का जो थोड़ा सा हिस्सा मैं देख पाया हूँ उससे इसमें कोई कमी नहीं आई है। मैं तुमसे सीधी बात कहता हूँ, कोई भी ये नहीं चाहता कि तुम्हारे अतीत को उघाड़ा जाए और तुम्हारे लिए बिना वजह की परेशानी पैदा की जाए। वो सब बीत चुका है और फिलहाल तुम मौज में हो। लेकिन अगर तुम इस शादी को करने की जिद पर अड़े रहोगे तो तुम्हारे खिलाफ बहुत ही पावरफुल दुश्मनों का एक ग्रुप उठ खड़ा होगा और वो तुमको तब तक नहीं छोड़ेंगे जब तक इंग्लैंड में तुम्हारा रहना असंभव ना बन जाए। तो ज़रा सोच कर देखो, क्या ये शादी वाकई इस लायक है जिसके लिए तुम इतने सारे झंझट मोल लो? तो इसलिए समझदारी इसी में होगी कि तुम इस लड़की से दूर हट जाओ। अगर तुम्हारे पिछले जीवन के सारे कारनामे उसे बता दिए जाएं तो ये बात तुम्हारे लिए ज़्यादा अच्छी साबित नहीं होगी, है ना? मेरी ये बात सुनकर बैरन हंस पड़ा। फिर बोला, माफ़ करना मिस्टर होम्स, लेकिन ये देखकर मुझे सचमुच ही बड़ा मज़ा आ रहा है कि तुम बिना उस तरह के हजामत बनाने की कोशिश कर रहे हो। जहाँ तक मैं जानता हूँ, ऐसा करना इस दुनिया में किसी के लिए भी संभव नहीं है कि वो उस लड़की का मन मेरी तरफ से डिगा पाए। और तुम्हारे केस में तो ये खास तौर पर दयनीय होगा। तुम्हारे पास लकड़ी तक का तो उस तरह है नहीं और तुम चले हो हजामत बनाने। ऐसा तुम्हें लगता है बैरन, जब मैं अपनी पर आया तो हजामत क्या और भी बहुत कुछ बना दूंगा, मैंने कहा। बैरन फिर से हंसा और बोला, देखिए मिस्टर होम्स, मैं अपनी बात एक बार फिर से तुम्हारे सामने साफ कर देता हूँ। मेरे पत्ते इतने ज़बरदस्त हैं कि मैं उन्हें तुम्हें अभी भी खोलकर दिखा सकता हूँ।
इस लड़की का पूरा पूरा प्यार और विश्वास पाने में मुझे पूरी सफलता मिली है और ये प्यार और विश्वास इस तथ्य के बावजूद मुझे मिला है कि मैंने अपने पिछले जीवन की सारी बुरी घटनाएं उसे बिल्कुल साफ साफ बता दी हैं। मैंने उससे ये भी कह दिया है कि कुछ बुरे और षड्यंत्रकारी दिमाग वाले लोग तुम्हारे पास आएंगे और तुमसे ये बातें कहेंगे और तब तुम उनसे ऐसा व्यवहार करना। तुमने हिप्नोटिज्म के असर की बात तो सुनी ही होगी मिस्टर होम्स। अगर तुम उस लड़की से मिलो तो तुम देख पाओगे कि उसका असर वाकई में कैसा होता है। और इसीलिए मैं पूरे यकीन से कह सकता हूं कि तुम चाहे एड़ी चोटी का जोर लगा लो, वो लड़की मेरे इतने असर में है कि वो तुम्हारी किसी भी बात पर या तुम्हारी किसी भी चालाकी पर जरा भी ध्यान नहीं देने वाली है। तो जाओ उससे मिलो और जो करना चाहते हो कर लो। वो तुमसे मिलने से बिल्कुल भी इनकार नहीं करेगी, क्योंकि वो अपने पिता की हर इच्छा का पूरी तरह से आदर करती है, सिर्फ मेरे वाले मामले को छोड़कर। अब मेरे पास कहने के लिए और कुछ नहीं था वॉटसन, इसलिए मैं वापस जाने के लिए निकल पड़ा। लेकिन जैसे ही मैं बाहर जाने लगा और मैंने दरवाजे पर अपना हाथ रखा, उसने मुझे पीछे से पुकार कर रोक लिया। एक मिनट मिस्टर होम्स, तुम फ्रेंच एजेंट लेब्रून को जानते हो? मैंने कहा, हाँ जानता हूँ। तुम्हें पता है उसके साथ क्या हुआ था? हाँ, मैंने ये सुना था कि उसे कुछ आदिवासियों ने माउंट यारट के जिले में पीटा था और जीवन भर के लिए बेकार कर दिया था। बिल्कुल ठीक मिस्टर होम्स, बिल्कुल सही सुना है तुमने। और पता है, एक बड़ा ही अजीब सा संयोग ये था कि एक हफ्ता पहले ही वो मेरे केसों की जांच पड़ताल कर रहा था। तो इसीलिए मेरी बड़ी ही नेक सलाह है तुम्हें ये कि तुम इस काम को मत करो। इस काम में किस्मत तुम्हारा साथ नहीं देने वाली। कई लोग ये एक्सपीरियंस कर चुके हैं। अंत में मैं तुमसे यही कहता हूं कि तुम अपने रास्ते चलो और मुझे अपने रास्ते चलने दो। गुड बाय। इतना कहकर होम्स चुप हो गया। मैंने कहा, होम्स, ये आदमी तो वाकई बहुत ही खतरनाक मालूम होता है। हाँ, खतरनाक तो है वॉटसन, लेकिन ये चाहे जितनी भी डींगे मार ले, मैं उनकी परवाह नहीं करता। लेकिन ये भी बता दूं कि ये उस किस्म का आदमी है जो जितना मन में होता है उससे बहुत कम बोलते हैं। अगर ऐसी बात है होम्स, तो क्या तुम्हारा इस मामले में दखल देना ज़रूरी है? इस बात से क्या ही फर्क पड़ जाएगा अगर वो उस लड़की से शादी कर लेगा, करने दो। नहीं वॉटसन, अगर इस बात पर सोचा जाए कि उसने अपनी पिछली पत्नी की निश्चित रूप से हत्या की थी, तो मैं कहता हूं कि इस बात से बहुत फर्क पड़ता है। और फिर वैसे भी मैं ये केस अपने हाथ में ले चुका हूं। इस बात पर अब हमें बहस करने की ज़रूरत नहीं है। तुम अपनी कॉफ़ी फिनिश करके मेरे साथ घर चलो, क्योंकि तब तक हमारा दोस्त शिनवेल अपनी रिपोर्ट लेकर आ गया होगा। जब हम घर पहुंचे तो हमने पाया कि वो तगड़ा लाल चेहरे वाला आदमी वहां पहले से मौजूद था। उसकी चमकती हुई दो काली आंखें ही उसके चालाक दिमाग का परिचय दे रही थीं। उसके साथ एक औरत भी थी जो एकदम छरहरी और काफ़ी खूबसूरत नौजवान औरत थी।
उसका चेहरा फीका और उदास था और उसके ऊपर पाप और दुख से भरे जीवन की ऐसी छाया थी कि उसे देखने पर ही उसके पिछले जीवन की भयंकर कहानी अपने आप सामने आ जाती थी। शिनवेल जॉनसन ने अपना हाथ हिलाते हुए कहा, ये मिस किटी विंटर हैं। आपकी चिट्ठी मिलने के बाद मैंने एक घंटे के अंदर अंदर ही इसे पकड़ लिया था, मिस्टर होम्स। होम्स मुस्कुराया और बोला, मैंने सुना है मिस विंटर कि तुम्हारी सारी शुभकामनाएं हमारे साथ हैं। क्या ये बात सही है? मिस विंटर ने थोड़ा जोर से कहा, खुदा कसम मिस्टर होम्स, अगर दुनिया में कहीं इंसाफ है तो इस आदमी बैरन ग्रुनेर को दुनिया के सबसे गंदे नरक में होना चाहिए, और अगर मैं उसे वहां पहुंचाने में मदद कर सकूं तो मैं जी जान से आपके साथ हूं। आप जो पूछेंगे मैं बताऊंगी, आप जो चाहेंगे वो मैं आपके लिए करके दूंगी। यही वो आदमी है ना जिसके पीछे आप पड़े हुए हैं मिस्टर होम्स? होम्स ने मुस्कुराकर हाँ में सिर हिला दिया। किट्टी विंटर ने फिर से कहा, मेरे पिछले जीवन के बारे में आपको जानने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसने मुझे कहीं का नहीं रखा, लेकिन आज मैं जो कुछ भी हूँ वो एडलबर्ट ग्रुनेर के ही वजह से हूँ। इसी इंतज़ार में मैं अपने दिन काट रही हूँ कि कभी मुझे उसका नाश करने का मौका मिलेगा, और आज आपकी वजह से वो मौका मुझे मिल पाया है। मुझे कितनी खुशी होती अगर मैं उसे खींचकर उसी गड्ढे में धकेल पाती जहां उसने इतने सारे लोगों को फेंका है। क्या तुम्हें पता है मिस किटी कि क्या मामला है? होम्स ने पूछा। जी हाँ, शिनवेल ने मुझे बताया है। वो किसी दूसरी बेचारी लड़की के पीछे पड़ा हुआ है, पागल लड़की, और इस बार वो उससे शादी करना चाहता है और आप इस शादी को रोकने की कोशिश कर रहे हैं। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप जैसे भी करके इस लड़की से उसकी शादी को रुकवा दीजिए। यही तो समस्या है मिस विंटर कि वो लड़की अपने होशो हवास में नहीं है, उसके प्रेम में पागल हो चुकी है। उसे उस आदमी के बारे में सब कुछ बता दिया गया है, लेकिन फिर भी वो परवाह नहीं कर रही है। क्या उसे हत्या के बारे में भी बता दिया गया है? किटी विंटर ने हैरानी से पूछा। जी हाँ। हे भगवान, बड़ा ही मजबूत दिल है इस लड़की का। असल में मिस विंटर वो उन सारी बातों को झूठ समझती है। ओहो, तो क्या आप उस बेवकूफ़ लड़की के सामने कोई प्रूफ पेश नहीं कर सकते? हमारे पास कोई प्रूफ है ही नहीं। क्या तुम इस काम में हमारी मदद कर सकती हो? मैं खुद जीता जागता सबूत हूँ। अगर मैं उसके सामने खड़ी हो जाऊं और उसे बताऊं कि किस तरह उस आदमी ने मुझे इस्तेमाल किया, तो क्या ये काफ़ी रहेगा? क्या तुम ऐसा करोगी मिस विंटर? हाँ, बिल्कुल करूंगी, क्यों नहीं करूंगी? तो ठीक है, हमें ये कोशिश करके देखनी चाहिए। लेकिन मैं ये बता दूं कि उस आदमी ने उसे अपने ज़्यादातर पापों के बारे में पहले ही बता दिया है और लड़की पहले ही उसे माफ़ भी कर चुकी है, और मुझे ये भी पता चला है कि वो इन सारी बातों पर अब नए सिरे से विचार करने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं है। मिस विंटर ने कहा, मैं उसे ये बताऊंगी कि उस कमीने आदमी ने उसे सारी बातें नहीं बताई हैं। जिस हत्या पर इतना हंगामा हुआ, इतना शोरगुल मचा, उसके अलावा एक या दो और हत्याओं के बारे में भी मुझे पता है। वो बड़े ही मीठे अंदाज में किसी आदमी की चर्चा करता था और फिर मेरी तरफ टकटकी लगाकर देखते हुए कहता था, वो एक महीने के अंदर मर गया। ये सिर्फ बातें नहीं थीं। उस समय तो मैंने इन बातों पर ध्यान नहीं दिया क्योंकि मैं खुद उस समय उसके साथ प्रेम करती थी, लेकिन उसने जो कुछ दूसरों के साथ किया था ठीक वही मेरे साथ भी किया और ठीक वही अब इस बेचारी मूर्ख लड़की के साथ हो रहा है। वो जो भी कहता था मैं उसकी हर बात पागलों की तरह से मान लेती थी। सिर्फ एक चीज़ थी जिसने मुझे डरा दिया था, लेकिन उस कमबख्त के पास ऐसी जहरीली झूठी जबान थी और लोगों को समझाने और शांत करने की ऐसी अद्भुत ताकत थी कि उसने मुझे फिर से अपनी बातों में उलझा लिया। अगर ऐसा ना होता तो मैं उसी रात उसे छोड़ आई होती जब मैंने वो चीज़ देखी थी। उसके पास एक कॉपी है मिस्टर होम्स, बादामी रंग के चमड़े की जिल्द वाली ये एक कॉपी है जिसके ऊपर ताला लगा हुआ है। उसके बाहर सोने से बने हुए कुछ एम्बलेम्स हैं। मुझे लगता है कि उस रात उसने कुछ ज़्यादा ही पी रखी थी, वरना उसने वो कॉपी मुझे ना दिखाई होती। लेकिन उस कॉपी में था क्या मिस विंटर? मैं बताती हूँ मिस्टर होम्स। ये आदमी औरतों का उसी तरह से कलेक्शन करता है जैसे कुछ लोग कीड़े मकोड़े या तितलियां कलेक्ट करते हैं, और उसे अपने इस कलेक्शन पर बड़ा ही गर्व भी है। वो सारी चीज़ें उसने इस कॉपी में रख छोड़ी हैं। उसने आज तक जितनी भी औरतों का शिकार किया है उन सब के फ़ोटो, नाम, पूरा डिस्क्रिप्शन और उनके बारे में हर एक बात। ये एक बहुत ही घिनौनी कॉपी है, एक ऐसी कॉपी जो गंदे से गंदा आदमी भी कभी ऐसे कलेक्ट करके नहीं रखेगा। ये कॉपी है कहाँ पर? होम्स ने पूछा। ये मैं भला कैसे कह सकती हूँ कि वो कॉपी अब कहाँ है। मुझे ब्रुनेर को छोड़े एक साल से भी ज़्यादा हो गया है। उस समय वो इसे कहाँ रखता था वो तो मैं जानती हूँ, इसीलिए हो सकता है कि वो अभी भी उसके अंदर की बैठक की मेज़ की दराज में हो। क्या आपको उसके घर के बारे में नॉलेज है? हाँ, मैं उसकी बैठक में होकर आ चुका हूँ, होम्स ने कहा। ओह, आप वहाँ हो आए हैं? तो अगर आपने आज सवेरे ही काम शुरू किया है तो वाकई आप काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं। लगता है इस एडलबर्ट को इस बार अपने सही टक्कर का आदमी मिला है। उसके बाहर वाली बैठक वो है जिसमें बहुत सारे चीनी मिट्टी के बर्तन रखे हैं, यानी बॉन चाइना के। खिड़कियों के बीच में कांच की एक बड़ी अलमारी है। उसके डेस्क के पीछे वो दरवाज़ा है जिससे अंदर वाली बैठक में जाते हैं। ये एक छोटा सा कमरा है जिसमें वो सारे कागजात और सारी चीज़ें रखता है। क्या उसे चोरों का डर नहीं है? होम्स ने पूछा। एडलबर्ट कायर बिल्कुल नहीं है।
उसका बड़े से बड़ा दुश्मन भी उसके बारे में ये बात नहीं कह सकता। वो अपनी हर चीज़ का ध्यान रखने और उसे संभालने में पूरी तरह से समर्थ है। उसके घर में एक घंटी लगी हुई है जो चोर के आने पर बजने लगती है, और वैसे भी किसी चोर के लिए वहां पर रखा ही क्या है जब तक कि उसे वो बढ़िया बॉन चाइना का सामान ना चुराना हो। शिनवेल जॉनसन ने भी हाँ में हाँ मिलाते हुए कहा, हाँ, ये सब चीज़ें चोरों के लिए तो एकदम बेकार हैं। कोई भी चोरी का माल खरीदने वाला दुकानदार ऐसी चीज़ें नहीं चाहता जिनको ना तो गलाया जा सकता हो और ना ही बेचा जा सकता हो। होम्स ने कहा, तो ठीक है, अगर आप कल शाम पाँच बजे यहाँ आ सकें मिस विंटर, तो इस बीच मैं ये देखता हूँ कि आपके इस सुझाव पर अमल किया जा सकता है या नहीं कि इस लड़की से पर्सनली मिला जाए। आपके सहयोग के लिए मैं आपका बहुत ही आभारी हूँ, और शायद ये कहने की तो मुझे ज़रूरत ही नहीं कि मेरे क्लाइंट आपको अच्छी खासी फीस देंगे। नौजवान औरत ऊंची आवाज़ में बोली, नहीं नहीं मिस्टर होम्स, ये बात नहीं है। मैं यहाँ पैसे के लिए नहीं आई हूँ। मैं बस इस आदमी का मुंह काला करना चाहती हूँ और यही मेरा पारिश्रमिक होगा। वो कीचड़ में धंस जाए और मेरे पैर उसके मनहूस मुंह के ऊपर हों, बस यही कीमत चाहिए मुझे। कल या परसों या किसी भी दिन, जब तक आप उसके पीछे पड़े हैं, मैं हर पल आपके साथ हूँ। मेरा पता आपको जॉनसन से मिल जाएगा। फिर होम्स से मेरी भेंट अगले दिन शाम को ही हुई, जब हम फिर से स्ट्रैंड रेस्टोरेंट में खाना खाने गए। मेरे ये पूछने पर कि मिस वॉयलेट से मुलाकात का क्या नतीजा हुआ, उसने अपने कंधे हिलाए। फिर उसने जो किस्सा सुनाया वो इस तरह से था। मिलने का समय लेने में कोई कठिनाई नहीं हुई वॉटसन, क्योंकि वो लड़की अपने पिता की इच्छा के खिलाफ ये शादी का फैसला करने का प्रायश्चित करने के लिए और सारी छोटी छोटी बातों में पिता की आज्ञा का पूरी तरह से पालन करती है। जनरल ने फ़ोन पर बताया कि सब कुछ तैयार है और हमारी मिस विंटर भी बताए हुए टाइम पर पहुंच गई। साढ़े पाँच बजे हम एक टैक्सी से 104 बर्कले स्क्वायर के बाहर उतर गए, जहां पर वो जनरल रहते हैं। उनका घर लंदन के उन विशालकाय किलों में से है जिनके सामने चर्च भी छोटे लगते हैं। एक गार्ड हमें पीले पर्दों वाले एक बड़े से बैठक खाने में ले गया और वहां वो लड़की हमारा इंतजार कर रही थी। बहुत ही गंभीर और स्थिर बैठे हुए वो ऐसी लग रही थी जैसे किसी पर्वत पर कोई बर्फ की मूर्ति आसीन हो। मेरी समझ में नहीं आ रहा वॉटसन कि तुम्हारे सामने उसका वर्णन कैसे करूं। वो बहुत ही सुंदर है और उसकी सुंदरता इतनी अलौकिक और इतनी काल्पनिक सी लगती है किसी ऐसे उत्साही व्यक्ति की जिसके विचार कहीं बहुत ही ऊंचाई पर जमे हुए हों। इस तरह की सुंदरता मैंने सिर्फ प्रसिद्ध कलाकारों की कृतियों में ही देखी है। मुझे समझ में नहीं आता कि ये इंसान के रूप में पशु ऐसी लड़की पर कैसे अपने धूर्त पंजे गड़ा सका। खैर, अब मैं तुम्हें आगे बताता हूँ। लड़की को पता था कि हम किस काम के लिए आए हैं।
उस बदमाश ने पहले से ही हमारे खिलाफ उसके कान भर दिए थे। हाँ, मिस विंटर को देखकर वो थोड़ी हैरान ज़रूर हुई, लेकिन उसने हमें इशारे से कुर्सियों पर बैठने के लिए कहा। फिर उसने कहा, मैं आपका नाम जानती हूँ मिस्टर होम्स। मुझे पता चला है कि आप मेरे सामने मेरे होने वाले पति बैरन ग्रुनेर को बदनाम करने आए हैं। मैं आपसे सिर्फ अपने पिता की रिक्वेस्ट के कारण मिल रही हूँ और पहले ही आपको बता दूँ कि आप जो कुछ भी कहने वाले हैं उससे मेरे दिलो दिमाग पर कोई भी असर होने वाला नहीं है। उसे देखकर और उसकी बातें सुनकर मुझे उसके लिए बड़ा ही अफसोस हुआ वॉटसन। उस समय मैं उसके बारे में ठीक उसी तरह से सोच रहा था जैसे मैं अपनी खुद की बेटी के बारे में सोचता। मैंने उसे बड़े ही स्नेह भरे शब्दों में जितना हो सकता था समझाने की कोशिश की। उसके सामने उस औरत की भयंकर स्थिति रखी जिसे किसी इंसान के चरित्र का उसकी पत्नी बन जाने के बाद ही पता चलता है। मैंने उसके सामने शर्म, डर, मानसिक पीड़ा, इन सब का बड़ा ही मार्मिक चित्र खींचा, लेकिन उसके चेहरे के रंग में जरा भी अंतर नहीं आया और उसकी भावशून्य आंखों में भावावेश की जरा भी चमक दिखाई नहीं दी। मुझे उस बदमाश की हिप्नोटिज्म के असर वाली बात याद आई। सचमुच ऐसा लग रहा था कि वो लड़की किसी बड़े ही आनंद भरे स्वप्न में कहीं किसी और लोक में रह रही है, लेकिन फिर भी उसके जवाबों में हिप्नोटाइज किए हुए आदमी जैसी अनिश्चितता नहीं थी। उसने कहा, मैंने आपकी सारी बातें बड़े ही धैर्य से सुन ली हैं मिस्टर होम्स, और उनका मेरे मन पर ठीक वैसा ही असर पड़ा है जो मैं आपको पहले ही बता चुकी थी। मैं जानती हूँ कि मेरा होने वाला पति पहले कुछ बुरा जीवन बिता चुका है, जिसकी वजह से उसके खिलाफ लोगों में घृणा और बहुत सारी बुरी बातें पैदा हो गई हैं। इस तरह की निंदा भरी बातें मेरे सामने लाने वाले लोगों में शायद आप अंतिम आदमी हैं। हो सकता है आपका उद्देश्य अच्छा हो, हालांकि मुझे ये भी पता है कि आप पैसा लेकर काम करने वाले आदमी हैं और जिस तरह से आप बैरन के अगेंस्ट काम कर रहे हैं वैसे ही बैरन से ज़्यादा पैसे लेकर आप उसके पक्ष में भी काम करने को तैयार हो जाते। खैर जो भी हो, मैं ये चाहती हूँ कि आप ये बात हमेशा के लिए समझ लें कि मैं उससे प्रेम करती हूँ और वो मुझसे प्रेम करता है, और पूरी दुनिया की राय का मेरे लिए उससे ज़्यादा महत्व है ही नहीं जितना खिड़की के बाहर बैठी इन चिड़ियों के चहचहाने का। अगर मेरे पति की महानता में कभी कोई थोड़ी बहुत गिरावट आ भी गई हो कुछ अरसे के लिए, तो यह भी तो संभव है कि भगवान ने मुझे इसी काम के लिए भेजा है कि मैं उसे उसके सच्चे और ऊंचे स्तर तक पहुंचा सकूं। वैसे मुझे अभी तक ये पता नहीं चला है कि ये महिला कौन है और यहाँ आपके साथ क्यों आई हैं, उसने मिस विंटर की तरफ नज़र घुमाते हुए कहा। इससे पहले कि मैं कुछ जवाब देता वॉटसन, मिस विंटर जोर से अपनी कुर्सी से उछलते हुए बोली, मैं तुम्हें बताती हूँ कि मैं कौन हूँ। मैं उस कमीने की पिछली औरत हूँ, उन सौ औरतों में से एक हूँ जिनको उसने फुसलाया, इस्तेमाल किया, बर्बाद किया और फिर कूड़े के ढेर पर फेंक दिया और एक दिन इसी तरह से वो तुम्हें भी फेंक देगा और तुम्हारा कूड़े का ढेर तुम्हारी कब्र होगी और शायद यही सबसे अच्छी बात होगी। बेवकूफ़ लड़की, मैं तुम्हें बताती हूँ कि अगर तुमने उस आदमी से शादी कर ली तो वो तुम्हारी मौत ही सिद्ध होगा। और ये सब मैं इसलिए नहीं कह रही कि मुझे तुमसे कोई प्रेम या लगाव है। मुझे इस बात की तिल भर भी परवाह नहीं कि तुम जिंदा रहती हो या मरती हो। मैं तो उस आदमी से नफरत के कारण और उसने जो कुछ मेरे साथ किया है उसका उससे बदला लेने के लिए ये सब कह रही हूँ। लेकिन बात बिल्कुल ऐसी ही है। और हाँ, मेरी तरफ इस तरह की नज़रों से मत देखो, क्योंकि इस केस के पूरा होने से पहले ही तुम शायद मुझसे भी नीचे पहुंच जाओगी। मिस वॉयलेट डे मेरवेल पर इन सारी बातों का जरा भी असर नहीं हुआ। उसने बड़ी ही शांति और उपेक्षा से कहा, मैं इस बारे में बातचीत नहीं करना चाहती। मैं आखिरी बार कह रही हूँ कि मुझे अपने होने वाले पति के जीवन की ऐसी तीन घटनाओं का पता है जिनमें वो धूर्त औरतों के चंगुल में फंस गया था, और मुझे पक्का यकीन है कि अगर कभी उसने कोई बुरा काम किया भी था तो उसके लिए वो पहले ही सच्चे दिल से पश्चाताप कर चुका है। मिस विंटर फिर से चिल्लाई, तीन घटनाएं? तुम कितनी बुद्धू और बेवकूफ हो लड़की, बात को समझने की कोशिश क्यों नहीं करती? मिस वॉयलेट ने बड़े ही शांत स्वर में कहा, मिस्टर होम्स, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अब इस मीटिंग को यहीं ख़त्म कर दिया जाए। मैंने अपने पिता की इच्छा पूरी करने के लिए आपसे मुलाकात की, लेकिन इस औरत की बकवास सुनने के लिए मैं मजबूर नहीं हूँ। ये बात सुनकर मिस विंटर जैसे अपना आपा ही खो बैठी। वो आगे को झुकी और अगर मैंने फुर्ती से उसकी कलाई ना पकड़ ली होती तो उसने पागलपन की तरफ जाती हुई उस लड़की के बाल ही नोच लिए होते। मैंने उसे जल्दी से दरवाजे की तरफ घसीटा और किस्मत ने मेरा साथ दिया कि मैं बिना कोई तमाशा खड़ा किए उसे स्कूटर में बिठा सका, क्योंकि वो गुस्से के मारे आपे से बाहर हो रही थी। मन ही मन मैं भी बहुत क्रोधित था वॉटसन, क्योंकि उस औरत की जिसको हम बचाने की कोशिश कर रहे थे, उसकी वो शांत उदासीनता इतनी ज़्यादा परेशान करने वाली थी कि उसका वर्णन नहीं किया जा सकता। तो अब इस तरह से लड़की से मिलने का और उसे समझाने का तरीका तो हो गया बेकार। अब मुझे कोई और नया तरीका सोचना पड़ेगा वॉटसन। मैं तुमसे लगातार संपर्क बनाए रखूंगा, क्योंकि इस बात की पूरी संभावना है कि मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत पड़े, और संभावना इस बात की भी है कि अगली चाल हमारी तरफ से ना होकर उनकी तरफ से हो। और सचमुच होम्स की बात सही निकली। अगला वार दुश्मन की तरफ से ही हुआ। इस घटना के दो दिन बाद मैं ग्रैंड होटल और चेरिंग क्रॉस स्टेशन के बीच के रास्ते से गुजर रहा था कि सामने के स्टॉल पर रखे शाम के अखबार की हेडलाइन पर मेरी नज़र पड़ी। लिखा था, शर्लक होम्स पर घातक हमला। कुछ पल तक तो मैं स्तब्ध खड़ा रहा। फिर मैंने जल्दी से एक अखबार उठाया और जल्दी जल्दी पूरी खबर को पढ़ डाला। मुझे अखबार वाले को पैसे देने तक का होश नहीं था।
अखबार में लिखा था, हमें ये जानकर दुख हुआ है कि मशहूर प्राइवेट जासूस मिस्टर शर्लक होम्स पर आज सवेरे एक घातक हमला हुआ, जिससे उनकी हालत काफ़ी चिंताजनक है। घटना का पूरा ब्यौरा अभी हमें नहीं मिला है, लेकिन ये घटना कैफ़े रॉयल के बाहर रीजेंट स्ट्रीट में करीब बारह बजे हुई मालूम होती है। हमला दो आदमियों ने छड़ियों से किया और मिस्टर होम्स के सिर और शरीर पर बहुत से वार किए, जिससे उन्हें लगी चोटें काफ़ी गंभीर बताई जाती हैं। उन्हें चेरिंग क्रॉस हॉस्पिटल ले जाया गया। जिन बदमाशों ने उन पर हमला किया, वो अच्छी वेशभूषा में थे और कैफ़े रॉयल में से होकर उसके पीछे वाली ग्लास हाउस स्ट्रीट में निकलकर भाग गए, जिससे उन्हें पकड़ा नहीं जा सका और ना ही अभी तक उनके बारे में कोई सुराग मिल पाया है। कहने की ज़रूरत नहीं कि ये खबर पढ़ते ही मैं कूदकर एक टैक्सी में बैठा और तुरंत बेकर स्ट्रीट की तरफ रवाना हो गया। वहाँ पहुँचने पर मैंने प्रसिद्ध सर्जन सर लेजली ओकशॉट को देखा, जिनकी गाड़ी बाहर इंतज़ार कर रही थी। उन्होंने मुझे बताया, अभी तत्काल तो कोई खतरा नहीं है। खोपड़ी दो जगह से फट गई है और कई जगह से छिल गई है। कई टांके लगाने पड़े हैं। मैंने मॉर्फिन का इंजेक्शन दे दिया है और उसे आराम और शांति की ज़रूरत है, लेकिन दो चार मिनट के लिए अगर मिल लो तो कोई हर्ज नहीं। मैं दबे पांव होम्स के अंधेरे कमरे में पहुंचा। वो पूरी तरह से जागा हुआ था और मुझे देखते ही उसने फुसफुसाकर मेरा नाम पुकारा। उसके सिर पर बंधी सफ़ेद पट्टी खून से तर हो रही थी। उसे इस हालत में देखकर मुझे कितना दुख हुआ मैं बयान नहीं कर सकता। सिर झुकाए मैं चुपचाप उसके पास बैठ गया। होम्स ने बड़े धीरे से कमज़ोर आवाज़ में कहा, अरे सब ठीक है वॉटसन, इतने घबराओ मत। मेरी हालत उतनी खराब नहीं है जितनी तुम्हें दिख रही है। अरे ये तो भगवान की बड़ी कृपा हुई होम्स कि तुम बच गए। तुम तो जानते ही हो वॉटसन कि मैं अकेला ही लाठियों का मुकाबला करने में काफ़ी होशियार हूँ। ज़्यादातर हमलों से तो मैंने खुद को बचा लिया, लेकिन वो दूसरा आदमी थोड़ा भारी पड़ गया। अच्छा अब ये बताओ मेरे लिए क्या सेवा है होम्स? वो ज़रूर उसी बदमाश के भेजे हुए आदमी होंगे। अगर तुम कहो तो मैं अभी जाकर उसकी खाल खींच लूँ। नहीं माय डियर वॉटसन, जब तक पुलिस उन लोगों को ना पकड़ ले तब तक हमें कुछ नहीं करना है। लेकिन ये बात पक्की है कि वो भागने की पूरी तैयारी करके आए थे। तुम थोड़ी देर रुको, मैंने पूरी प्लानिंग बना ली है। सबसे पहली बात तो ये है कि मेरी चोटों के बारे में लोगों को खूब बढ़ा चढ़ा कर बताओ। लोग तुमसे पूछने आएंगे तो उनसे कहो कि चोटें इतनी गहरी हैं कि अगर हफ्ता भर भी मैं जिंदा रह पाऊं तो ये बड़ी बात होगी। अंदर की चोटें लगी हैं, डिलीरियम हो रहा है, वगैरह वगैरह। जितनी फेंक सकते हो फेंको। ये काम तुमसे अच्छी तरह और कौन कर सकता है भला।
लेकिन सर लेजली ओकशॉट, उन्हें तो तुम्हारी असली हालत का पता है। अरे तुम उसकी चिंता छोड़ो, उसे मैं संभाल लूँगा। और हाँ, एक काम और करना, शिनवेल जॉनसन से कहना कि उस लड़की को उनके हमले से बचा कर रखे। वो बदमाश अब उसके पीछे पड़ेंगे। पक्का उन्हें मालूम ही है कि इस मामले में वो मेरे साथ थी। जब उन्होंने मुझे चोट पहुंचाने की कोशिश की है तो इस बात की तो संभावना ही नहीं है कि वो किट्टी विंटर को छोड़ दें। आज रात ही ये काम कर लेना। ठीक है होम्स, मैं अभी वहां चला जाऊंगा। कोई और बात? बस मेरा सिगार मेज़ पर रख दो और तंबाकू भी, और रोज़ सवेरे मुझसे मिलने आना और हम हर रोज़ की अपनी प्लानिंग बनाएंगे। मैंने जॉनसन से मिलकर उसी दिन शाम को ये कह दिया कि वो मिस विंटर को किसी छोटे शहर में ले जाए और ये ध्यान रखे कि वो तब तक छिपी रहे जब तक खतरा टल ना जाए। सात दिनों तक जनता यही समझती रही कि होम्स मौत के दरवाजे पर है। बुलेटिनों में बड़ी गंभीर बातें होती थीं और अखबारों में बड़ी भयानक बातें छापी जा रही थीं। हालांकि मैं ये बात अच्छी तरह से जानता था कि होम्स की हालत कतई भी इतनी खराब नहीं थी, बल्कि कई बार तो मुझे लगता था कि इतनी क्या कितनी भी खराब नहीं थी और कि वो सिर्फ उसके खराब होने का ढोंग कर रहा था। असल में मेरे दोस्त के अंदर एक बहुत ही अजीब रहस्यमयता थी जिसके बड़े ही नाटकीय नतीजे होते थे। उसके करीबी से करीबी लोग भी कई बार ये नहीं जान पाते थे कि उसकी असली योजना है क्या। सातवें दिन उसके टांके खोल दिए गए और अखबारों में खबर छपी कि उसे बहुत बुरा इन्फेक्शन हो गया है। उसी शाम के अखबारों में एक खबर और भी छपी। ये हम दोनों के लिए ही बहुत चौंका देने वाली थी। खबर ये थी कि लिवरपूल से शुक्रवार को छूटने वाले जहाज़ के यात्रियों में एक नाम बैरन एडलबर्ट ग्रुनेर का भी है, जिनको मिस वॉयलेट डी मेरविल से होने जा रहे अपने विवाह से पहले अमेरिका में रुपए पैसे से जुड़े कुछ ज़रूरी काम निपटाने हैं। ये बात सुनते ही होम्स के पीले चेहरे पर एक गहरा तनाव छा गया, जिससे मुझे पता चल गया कि इस खबर का उसके ऊपर बहुत असर हुआ है। वो ज़ोर से बोला, शुक्रवार को जा रहा है वो। हमारे पास सिर्फ तीन दिन है। ये बदमाश अपने आप को खतरे से दूर रखना चाहता है, लेकिन वो ऐसा कर नहीं सकेगा वॉटसन। ईश्वर की कसम, वो ऐसा नहीं कर सकेगा। अच्छा वॉटसन, तुम मेरे लिए एक काम करो। हाँ हाँ बोलो, जो भी काम है मैं सब करने के लिए तैयार हूँ होम्स, मैंने कहा। ठीक है, तो अभी यहाँ से जाओ और अगले चौबीस घंटे बॉन चाइना के बर्तनों के बारे में गहरा अध्ययन करने में जुट जाओ। उसने इस बात का कोई कारण मुझे नहीं बताया और ना ही मैंने उससे पूछा। उसके साथ रहते हुए अपने लंबे अनुभव से मैं ये जान चुका था कि बिना बहस किए या बिना कोई सवाल किए उसकी बातों को मान लेने में ही अकलमंदी होती है। जब मैं उसके कमरे से निकलकर बेकर स्ट्रीट में पैदल चल रहा था तो मेरे दिमाग में यही बात घूम रही थी कि इस अजीब सी आज्ञा का पालन करूंगा कैसे मैं। आखिर में सोच साच कर मैं सेंट जेम्स स्क्वायर में लंदन लाइब्रेरी पहुंचा और मैंने वहां के लाइब्रेरियन अपने दोस्त लोमैक्स के सामने अपनी समस्या रखी। थोड़ी ही देर बाद एक मोटी सी किताब बगल में दबाए मैं लाइब्रेरी से बाहर निकल रहा था। उस पूरी शाम और अगली पूरी सुबह मैं उस किताब में दी गई सारी विचित्र जानकारियाँ अपने दिमाग में भर लेने की कोशिश करता रहा। तरह तरह के नाम मैंने रट डाले। मुझे न जाने कितने महान कलाकारों की विशेषताओं, हुंगहू की पहचान, युंगलो की सुंदरता, सैंग यिंग की लिखावट और सुंग और युआंग के आरंभिक कालों की महानता के बारे में भी पता चला। अगले दिन शाम को ये सारी जानकारियाँ अपने दिमाग में बुरी तरह से ठूंस कर मैं होम्स के पास पहुँचा। वो अपनी प्यारी आराम कुर्सी में बैठा, अपना पट्टियों भरा सिर हाथ पर टिकाए हुए था। मुझे देखते ही उसने कहा, आहा वॉटसन, तुमने अपना सबक अच्छे से याद कर लिया ना? वो तो पता नहीं, लेकिन कोशिश मैंने पूरी की है होम्स। बहुत बढ़िया, तो तुम इस टॉपिक पर काफ़ी होशियारी से बातचीत कर पाओगे ना? हाँ, लगता तो है कि कर पाऊंगा। ठीक है, तो वहाँ फायर प्लेस पर से वो छोटी डिबिया उठाओ। मैंने वो छोटा बॉक्स उठाकर उसके हाथ में थमा दिया। उसने ढक्कन हटाया और उसके अंदर से बढ़िया रेशमी कपड़े में लिपटी हुई एक छोटी सी चीज़ निकली। उसने सावधानी से उसे निकाला और मुझे दिखाया। ये एक बहुत सुंदर गहरे नीले रंग की छोटी सी नाजुक सी प्लेट थी। इसे बहुत ही संभाल कर छूना वॉटसन, ये मिंग डायनेस्टी की असली अंडे के छिलके की प्लेट है। इससे ज़्यादा बढ़िया चीज़ कभी क्रिस्टी या सौथबी के पास भी नहीं आई होगी। इसके पूरे सेट की कीमत एक पूरे राज्य की कीमत के बराबर होगी। और सच पूछो तो इस बात में भी संदेह है कि पीकिंग के महल के अलावा और कहीं पर इसका पूरा सेट मौजूद है भी। कोई भी कला का पारखी इसे देखते ही खुशी से पागल हो जाएगा। वो सब तो ठीक है होम्स, लेकिन मुझे इसका करना क्या है? होम्स ने मेरे हाथ में एक कार्ड थमा दिया जिस पर ये शब्द छपे थे, डॉक्टर हिलबार्टन, तीन सौ उनहत्तर हाफ मून स्ट्रीट। आज शाम तक तुम्हारा ये नाम रहेगा वॉटसन। तुम ये कार्ड और ये प्लेट लेकर बैरन ग्रुनेर के पास जाना। मुझे उसके पूरे रूटीन का पता है और पूरी संभावना है कि साढ़े आठ बजे वो फ्री होगा। एक चिट्ठी लिखकर उसे पहले ही बता देना कि तुम आने वाले हो और अपने साथ मिंग डायनेस्टी के बर्तनों के एक अनुपम सेट का सैंपल लेकर आ रहे हो। अब तुम डॉक्टर तो हो ही, इसलिए डॉक्टर का काम बिना किसी परेशानी के कर सकते हो। इसके अलावा तुम कला के पारखी हो। कहीं से इस कहीं से ये सेट तुम्हारे पास आया है और तुमने इस मामले में बैरन की दिलचस्पी की बात सुनी है और उससे अच्छी कीमत लेकर इसे बेचने में तुम्हें कोई हिचक नहीं है। ठीक है, समझ गया होम्स। इसकी कीमत कितनी बतानी होगी मुझे? ये तुमने अच्छा सवाल किया वॉटसन। अगर तुम अपनी चीज़ का सही मूल्य नहीं जानते तो बेशक बुरी तरह से मात खा जाओगे। ये प्लेट मुझे सर जेम्स ने लाकर दी है और मुझे पूरा यकीन है कि ये उसके क्लाइंट के कलेक्शन में से लाई गई है। अगर तुम बैरन से ये कहो कि पूरी दुनिया में इसके मुकाबले की चीज़ मिलनी मुश्किल है तो ये कोई बढ़ा चढ़ाकर कही गई बात नहीं होगी। मैंने एक पल सोचा और फिर कहा, अगर मैं ये सुझाव दूं कि सेट की कीमत किसी एक्सपर्ट से लगवाई जाए तो कैसा रहेगा? बहुत बढ़िया वॉटसन, लगता है आज तो तुम्हारी अक्ल के दरवाजे कुछ खुले हुए हैं। तुम ठीक ऐसा ही करना।
और एक्सपर्ट के रूप में क्रिस्टी या सॉथबी का नाम सुझा देना और कहना कि खुद अपनी चीज़ की कीमत लगाना तुम्हारे गौरव के अनुरूप नहीं है। ठीक है, समझ गया होम्स, लेकिन अगर वो मुझसे मुलाकात ही ना करे तो क्या होगा? वो करेगा वॉटसन, ज़रूर करेगा। उसे कलेक्शन की बड़ी गहरी सनक है और ख़ास करके बॉन चाइना के बर्तनों में तो वो माना हुआ एक्सपर्ट है। तुम यहाँ बैठो और मैं तुम्हें उसके नाम चिट्ठी लिखवाता हूँ। किसी उत्तर की तुम्हें ज़रूरत नहीं होगी। तुम्हें सिर्फ ये बताना होगा कि तुम आ रहे हो और किस लिए आ रहे हो। होम्स ने मुझे जो पत्र लिखवाया वो वाकई बहुत बढ़िया था। एकदम छोटा, विनम्रता से भरा और कलेक्शन करने वाले की उत्सुकता को बढ़ा देने वाला। इस पत्र को हमने तभी बैरन के यहाँ भिजवा दिया और उसी दिन शाम को अपने हाथ में वो कीमती प्लेट और जेब में डॉक्टर हिलबार्टन का कार्ड लेकर मैं अपनी मंजिल की तरफ चल पड़ा। जैसा कि सर जेम्स ने कहा था, बैरन ग्रुनेर के घर को दूर से देखने पर ही पता चलता था कि वो वाकई काफ़ी धनी आदमी था। लंबी चक्करदार सड़क, जिसके दोनों तरफ दुर्लभ झाड़ियों की कतारें थीं, एक बड़े पक्के चौराहे पर पहुंच रही थीं जिस पर मूर्तियां लगी हुई थीं। ये जगह साउथ अफ्रीका के किसी सोने के व्यापारी ने सोने की कीमतें बहुत ऊंची हो जाने वाले दिनों में बनवाई थीं। एक बड़ा ही आलीशान सा नौकर मुझे घर के अंदर ले गया और उसने मुझे चमचमाते कपड़ों वाले एक गार्ड के पास पहुंचाया, जो आखिरकार मुझे बैरन के सामने ले गया। वो खिड़कियों के बीच में रखी हुई एक बड़ी अलमारी के खुले दरवाजे के सामने खड़ा था, जिसमें उसका बॉन चाइना के बर्तनों का कुछ कलेक्शन रखा था। जब मैं अंदर घुसा तो उसके हाथ में एक छोटा बादामी रंग का फूलदान था। उसे लिए हुए ही वो मेरी तरफ मुड़ा और फिर बोला, बैठिए डॉक्टर साहब, मैं अपने कलेक्शन को देखकर ये सोच रहा था कि क्या वाकई इसमें कोई वृद्धि की जा सकती है। ये देखिए, ये जो मेरे हाथ में है, ये सातवीं शताब्दी का एक छोटा सा तांग नमूना है, जो शायद आपके लिए दिलचस्प हो। मुझे पूरा यकीन है कि आपने इससे बढ़िया कारीगरी और इससे सुंदर पेंट आज तक नहीं देखा होगा। वैसे जिस मिंग डायनेस्टी की प्लेट की बात आपने लिखी थी, क्या उसे आप अपने साथ लेकर आए हैं? मैंने बड़ी ही सावधानी से उस प्लेट को खोला और उसके हाथ में दे दिया। वो अपने डेस्क के पास बैठ गया और लैंप अपनी तरफ खींचकर प्लेट की बारीकी से जांच करने लगा। उस समय लैंप की पीली रोशनी उसके चेहरे पर पड़ रही थी और मैं बड़े ही आराम से उसके चेहरे के भावों को देख परख सकता था। निश्चय ही वो आदमी बेहद हैंडसम था। यूरोप में उसके रूप की जो प्रसिद्धि थी वो एकदम ठीक ही थी। उसका चेहरा पूरब के निवासियों की तरह हल्का काला था और आंखें बड़ी बड़ी और मस्तानी थीं, जो आसानी से औरतों के लिए आकर्षण का केंद्र बन सकती थीं। उसके बाल और मूछें एकदम काले थे और मूछें छोटी छोटी नोकदार और मोम से सावधानी से सख्त की गई थीं। उसका चेहरा सुंदर और आकर्षक था और होंठ पतले पतले थे। उसकी आवाज़ भी बड़ी आकर्षक थी और उसका ऊपरी व्यवहार और तौर तरीका बड़ा ही आदर्श था।
मेरा अंदाज़ा था कि उसकी उम्र तीस से थोड़ी बहुत ही ज़्यादा होगी, लेकिन बाद में रिकॉर्ड से मुझे पता चला था कि वो बयालीस साल का था। काफ़ी देर तक प्लेट को देखने के बाद उसने कहा, बहुत सुंदर, बहुत ही सुंदर। और आपका कहना है कि आपके पास ऐसी छह प्लेटों का सेट है। मुझे ये देखकर हैरानी हो रही है कि ऐसे नायाब नमूने की बात मेरे कान में पहले कभी नहीं पड़ी। मुझे पूरे इंग्लैंड में इस तरह का सिर्फ एक ही सैंपल के मुझे पूरे इंग्लैंड में इस तरह के सिर्फ एक ही सैंपल के बारे में पता है, लेकिन निश्चय ही वो तो मार्केट में आ नहीं सकता। तो क्या मैं आपसे ये पूछ सकता हूँ डॉक्टर हिलबार्टन कि आपके पास ये चीज़ कहाँ से आई? मैंने लापरवाही जताते हुए कहा, क्या वाकई इस बात से कोई फ़र्क पड़ता है? आपने ये तो देख ही लिया है कि चीज़ असली है, और जहाँ तक कीमत का सवाल है तो किसी एक्सपर्ट से लगवाई हुई कीमत से ही मैं संतुष्ट हो जाऊंगा। उसकी काली आंखों में संदेह की एक झलक तेज़ी से आई और चली गई। ये बड़ा रहस्यपूर्ण मामला लग रहा है मुझे। इतनी कीमती चीज़ों का सौदा करते समय ये तो नेचुरल है कि आदमी सौदे के बारे में सब कुछ जानना चाहेगा। चीज़ असली है ये बात ठीक है, इस बारे में मुझे ज़रा भी शक नहीं, लेकिन मुझे सारी संभावनाओं का भी तो ध्यान रखना होगा। मान लीजिए मुझे बाद में पता चले कि आपको इसे बेचने का कोई अधिकार था ही नहीं, तो मैं तो फंस जाऊंगा ना। ऐसा कुछ नहीं होगा मिस्टर बैरन, मैं आपको हर तरह की परेशानी से बचाने की गारंटी देता हूँ। और आपकी ये गारंटी क्या है? इसका जवाब मेरे बैंकर देंगे, मैंने कहा। ठीक है, लेकिन फिर भी ये सारा सौदा मुझे थोड़ा अजीब लग रहा है। ऐसा लगता है कि कहीं दाल में कुछ काला है। मैंने थोड़ा उपेक्षा से कहा, आप चाहें तो सौदा कीजिए, ना चाहें तो आपकी मर्जी। मैंने पहला ऑफर आपके सामने रखा है क्योंकि मुझे ये पता चला था कि आप ऐसी चीज़ें कलेक्ट करने के शौकीन हैं, लेकिन किसी और से भी ये सौदा करने में मुझे कोई परेशानी नहीं आने वाली है। एक मिनट डॉक्टर, आपसे किसने कहा कि मैं इन चीज़ों को कलेक्ट करने का शौकीन हूँ? मुझे वैसे ही पता है क्योंकि आपने इस सब्जेक्ट पर एक किताब लिखी है, मैंने कहा। क्या आपने वो किताब पढ़ी है? जी नहीं। ओह, तब तो ये मामला और भी ज़्यादा पेचीदा हो गया है। आप कलेक्शन के शौकीन हैं, आपके पास एक बहुत ही नायाब और कीमती चीज़ है, और फिर भी आपने वो एकमात्र किताब पढ़ने की कभी कोशिश नहीं की जिससे आपको इस चीज़ की असली कीमत और इसकी असली और इसके असली महत्व का पता चल जाता। इस बात का आपके पास क्या जवाब है डॉक्टर हिलबर्टन? इस बात का जवाब ये है कि मैं बहुत बिजी आदमी हूँ, डॉक्टर हूँ, इस तरह के कामों के लिए मेरे पास टाइम नहीं होता। आह, ये कोई जवाब नहीं है डॉक्टर। अगर किसी आदमी को कोई शौक होता है तो वो उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानना चाहता है, चाहे उसका पेशा कुछ भी हो और वो कितना भी बिजी क्यों ना हो। आपने अपनी चिट्ठी में लिखा था कि आप कला के पारखी हैं, तो क्या मैं आपकी जानकारी की जांच करने के लिए आपसे कुछ सवाल पूछ सकता हूं डॉक्टर? आप मुझे ये बताइए कि आपको किंग शो मुँह के बारे में क्या पता है और उसका नारा के नज़दीक शोसो इन से क्या संबंध है। मेरे चुप रहने पर उसने कहा, क्यों, कुछ समझ में नहीं आया? तो ठीक है, मुझे उत्तरी वेई वंश के बारे में ही कुछ बता दीजिए। बॉन चाइना के इतिहास में उसका क्या स्थान है, ये बताइए। मैं दिखावटी गुस्सा दिखाते हुए अपनी कुर्सी से उछलकर खड़ा हो गया। देखिए सर, आपकी ये सारी बातें बहुत ही नागवार हैं। मैं यहाँ आपके पास कुछ ऑफ़र देने आया था, किसी स्कूली बच्चे की तरह एग्ज़ाम देने नहीं आया था। हो सकता है इन टॉपिक्स का मेरा ज्ञान आपके मुकाबले में कम हो, लेकिन ऐसे भद्दे ढंग से पूछे गए सवालों का तो मैं कतई जवाब नहीं देने वाला हूँ। उसने बड़ी गहरी नज़रों से मेरी तरफ देखा, फिर उसकी आंखें अचानक चमकने लगीं और वो बड़ी ही क्रूरता से मुस्कुराते हुए बोला, अब समझ में आया मुझे, सब समझ में आ गया। तुम यहाँ जासूस बनकर आए हो, तुमको उस होम्स ने भेजा है और तुम मुझसे यह चालाकी भरा खेल खेल रहे हो। वो खुद तो मरने वाला है, इसीलिए उसने अपने आदमियों को मेरे ऊपर पहरा देने भेजा है। अब एक बात समझ लो मिस्टर, अंदर तो तुम आ गए हो, लेकिन बाहर नहीं जा पाओगे। वो उठकर खड़ा हो गया और मैं दो कदम पीछे हटकर होने वाले हमले के लिए अपने आप को तैयार करने लगा, क्योंकि वो गुस्से के मारे आपे से बाहर हो रहा था। उसने अपने पास की दराज में अपना हाथ डाला और जल्दी जल्दी कुछ टटोलने लगा। तभी उसे कुछ आवाज़ सुनाई दी, क्योंकि वो अपना काम रोककर बड़े ध्यान से उन आवाज़ों को सुनने लगा। कुछ पल बाद वो चिल्लाया, ओह ओहो, और फिर तुरंत अपने पीछे वाले कमरे में झपटा। दो कदम बढ़ाकर मैं खुले दरवाजे पर आ गया और अंदर मैंने जो कुछ देखा उसकी एकदम साफ साफ तस्वीर आज भी उतनी ही सफाई से मेरे दिमाग पर अंकित है। अंदर वाले कमरे की बाग की तरफ की खिड़की पूरी तरह से खुली हुई थी। उसके पास खड़ा था एकदम भयंकर भूत जैसा दिखाई देने वाला, खून से भरी पट्टियों से बंधा सिर और कमजोर और सफ़ेद चेहरा लिए Sherlock Holmes. अगले ही पल वो खिड़की में से कूद गया और बाहर झाड़ियों में मैंने उसके शरीर के टकराने की आवाज़ सुनी। गुस्से से बड़बड़ाता हुआ मकान मालिक उसके पीछे भागता हुआ खुली खिड़की तक आया और उसके बाद वो सब बस एक पल में ही हो गया और दूर से खड़े हुए मैंने वो सब कुछ एकदम साफ साफ अपनी आंखों से स्पष्ट रूप से देखा। एक बाँह पत्तों में से बाहर निकली। ये एक औरत की बाँह थी और उसी समय बैरन ने एक भयंकर चीख मारी। ये ऐसा आर्तनाद था, ऐसी दर्द से भरी चीख जो सदा मेरी यादों में ताज़ा बनी रहेगी। फिर उसने अपने दोनों हाथ अपने चेहरे पर मारे और दीवारों से सिर पटकता हुआ कमरे में चारों तरफ दौड़ने लगा। फिर वो फर्श पर गिर पड़ा और बुरी तरह से छटपटाने लगा। एक के बाद एक उसकी चीखें पूरे घर में गूंजने लगीं। वो पानी पानी चिल्ला रहा था। मैंने पास की मेज़ से छोटी सुराही उठाई और उसे पानी देने के लिए लपका।
उसी समय नौकर और कई गार्ड हॉल से दौड़े हुए आए। मुझे अच्छी तरह से याद है कि जब मैंने उसके पास झुककर उसका भयंकर चेहरा लैंप की रोशनी की तरफ किया तो उनमें से एक गार्ड तो बेहोश हो गया। तेजाब ने उसके चेहरे को पूरी तरह से जला दिया था और वो अभी भी उसके कानों और ठोड़ी से नीचे चू रहा था। एक आंख पहले ही सफ़ेद और जड़ हो चुकी थी, दूसरी लाल और सूजी हुई थी। जिस रूप सौंदर्य की मैं कुछ ही मिनट पहले सराहना कर रहा था, वो अब ऐसा हो गया था जैसे किसी सुंदर चित्र पर कलाकार ने गीला और मैला स्पॉन्ज फेर दिया हो। तब तक कुछ लोग खिड़की पर चढ़ गए थे और कुछ दौड़कर मैदान की तरफ चले गए थे, लेकिन चारों तरफ अंधेरा था और बारिश भी शुरू हो गई थी। चीख पुकार मचाता हुआ बैरन अभी भी मानो आग उगल रहा था। ये वो बदमाश कुतिया थी, किट्टी विंटर। मैं उसे इसका मजा जरूर चखाऊंगा। लेकिन हे भगवान, ये तकलीफ मुझसे सही नहीं जा रही है। मैं क्या करूं? मैंने उसके चेहरे पर दवाइयां लगाईं, घावों वाली जगहों पर रुई की पट्टियां रखीं और उसे मॉर्फिन का एक इंजेक्शन दिया। इस घटना के बाद मेरे बारे में उसके मन से सारा संदेह दूर हो गया और उसने मेरे हाथों को ऐसे कसकर पकड़ लिया जैसे मैं उसका कोई प्यारा रिश्तेदार हूँ। वो मेरी तरफ बड़ी ही दयनीय नज़रों से देख रहा था। अगर मुझे ये बात अच्छी तरह से ध्यान में नहीं होती कि उसका जीवन और उसके इरादे कितने घृणित थे, तो मैं इस दुर्घटना पर रो दिया होता। उसके जलते हुए हाथों के पंजों का स्पर्श मेरे अंदर एक नफरत सी पैदा कर रहा था। और जब उसका फैमिली डॉक्टर और उसके तुरंत बाद एक एक्सपर्ट मेरी जगह लेने के लिए आ गए, तब जाकर मुझे थोड़ा चैन मिला। तब तक एक पुलिस इंस्पेक्टर भी आ गया था। मैंने उसे अपना असली वाला कार्ड दिखाया। कुछ और करना बेवकूफ़ी की बात होती, क्योंकि स्कॉटलैंड यार्ड के लोग मुझे भी उतनी ही अच्छी तरह पहचानते थे जितना होम्स को। फिर मैं वहां से निकलकर बेकर स्ट्रीट की तरफ चल पड़ा। होम्स अपनी उसी कुर्सी पर बैठा हुआ था और बहुत ही थका हुआ दिखाई दे रहा था। अपनी चोटों के अलावा उस शाम की घटनाओं से उसका लोहे जैसा दिल भी दहल गया था। बैरन के चेहरे में जो बदलाव हुए थे, उनके बारे में मैंने जो विवरण उसे बताया, उसे सुनकर उसने डर से एक झुरझुरी सी ली। फिर वो बोला, ये पाप का फल है वॉटसन, पाप का फल। देर सवेर ये सबको मिलता ज़रूर है। ईश्वर जानता है उसका पाप का घड़ा अब भर गया था। फिर मेज से बादामी रंग की एक कॉपी उठाते हुए वो बोला, ये वो कॉपी है जिसके बारे में किटी विंटर ने हमें बताया था। अगर इससे भी ये शादी नहीं टूटती है तो फिर किसी भी चीज़ से नहीं टूटने वाली। लेकिन ये मैं जानता हूँ कि इस कॉपी को देखकर ये शादी ज़रूर टूटेगी। कोई भी आत्मसम्मान वाली औरत इस बात को सहन नहीं कर पाएगी। क्या ये उसके प्रेम संबंधों की डायरी है होम्स? मैंने पूछा। प्रेम की नहीं, ये वासना की डायरी है। जिस समय किट्टी विंटर ने इसके बारे में बताया था, मैं उसी समय समझ गया था कि ये एक बहुत ही बड़ा हथियार साबित होगा, बशर्ते हम इस पर हाथ डाल सकें।
उस समय मैंने अपने विचारों को किसी के सामने जाहिर नहीं किया था, क्योंकि अगर किट्टी विंटर इस बात का जिक्र किसी के आगे कर देती तो मेरा काम बहुत मुश्किल हो जाता। इसीलिए मैंने सारी बातों पर विचार किया और फिर इस तरह से प्लानिंग बनाई कि अपने ऊपर हुए हमले का फ़ायदा उठाते हुए मैं बैरन को ये सोचने का मौका दूं कि उसे मेरे बारे में ज़्यादा सावधानी रखने की अब ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं मरने वाला हूँ। इस सबसे मुझे काफ़ी फ़ायदा मिला। मैं अभी कुछ दिन और इंतज़ार कर सकता था, लेकिन उसके अमेरिका की यात्रा वाले प्रोग्राम ने मुझे जल्दी अपना काम करने को मजबूर कर दिया। वो इतनी महत्वपूर्ण चीज़ कभी भी अपने पीछे यहाँ छोड़कर जाने वाला नहीं था, इसीलिए मुझे तुरंत ये काम करना था। रात को चोरी करना असंभव था, क्योंकि उस समय के लिए उसने काफ़ी सेफ्टी के इंतज़ाम किए हुए हैं, लेकिन शाम को मुझे ये मौका मिल सकता था अगर मुझे इस बात का पूरा भरोसा हो कि उसका ध्यान किसी और काम में लगा हुआ है। और यही काम करने के लिए मैंने तुम्हें वो नीली प्लेट देकर वहाँ भेजा था। लेकिन मुझे कॉपी की जगह का ठीक ठीक पता लगाना था और मैं जानता था कि मेरे पास अपना काम करने के लिए बस थोड़े ही मिनट होंगे, क्योंकि बॉन चाइना के बर्तनों के बारे में तुम्हें ज़्यादा नॉलेज नहीं थी। इसीलिए आखिरी पल में मैंने उस लड़की को अपने साथ लिया, लेकिन मुझे इस बात का ज़रा भी अंदाज़ा नहीं हुआ कि वो अपने लबादे के नीचे जो छोटा सा पैकेट सावधानी से छिपा कर रखे हुए है वो क्या चीज़ है। मुझे लग रहा था कि वो मेरे काम से मेरे साथ आई है, लेकिन अब लगता है कि वो असल में अपने काम से वहां गई थी। होम्स एक पल के लिए रुका और मैंने कहा, तुम्हें पता है होम्स, बैरन ने यह भी भांप लिया था कि मैं तुम्हारे कहने से वहां आया हूं। अरे वॉटसन, वो तो मैं जानता ही था, लेकिन तुम उसे बस इतनी ही देर बातों में लगाए रख सके जितनी देर में मैं कॉपी उठा पाता। अगर तुम उसे दो चार मिनट भी और रोक पाते तो मैं वहां से आराम से बचकर भाग सकता था उसके बिना देखे। अरे मिस्टर जेम्स आए हैं। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो पाया कि सर जेम्स हमारे दरवाजे से अंदर दाखिल हो रहे थे। उन्होंने होम्स के द्वारा सुनाई हुई सारी बातें बड़े ही ध्यान से सुनी। फिर वो खुश होकर बोले, आपने तो कमाल कर दिया, कमाल। और यदि वो घाव इतने भयंकर हैं जैसा कि डॉक्टर वॉटसन बता रहे हैं, तो शादी रोकने का हमारा प्रयोजन तो इस कॉपी के बिना भी पूरा हो जाएगा। होम्स ने नामे सिर हिलाया और बोला, बिल्कुल नहीं सर जेम्स, डी मेरविल जैसी औरतें इस तरह की बिल्कुल नहीं होती। ऐसे हालातों में वो इस बदशकल शहीद से और भी ज़्यादा प्रेम करेगी। हमें उसका शारीरिक पक्ष नहीं, उसका नैतिक पक्ष गिराना है, और वो काम सिर्फ इस कॉपी से ही संभव है। मुझे नहीं लगता कि कोई और चीज़ उसके इरादों को बदल सकती है। और वैसे भी इस कॉपी में जो कुछ भी लिखा गया है वो सब बैरन की खुद की हैंडराइटिंग में है। इतनी सारी बातों की उपेक्षा वो नहीं कर पाएगी। सर जेम्स कॉपी और वो प्लेट दोनों लेकर चले गए। मुझे भी अपने घर जाना था, इसलिए मैं भी उनके साथ सड़क पर आ गया। वहां एक बग्घी उनके इंतजार में खड़ी थी। वो उछलकर उसमें बैठ गए। कोचवान को जल्दी से कुछ हुक्म दिया और फिर तेजी से चले गए। उन्होंने अपना आधा ओवरकोट खिड़की से बाहर निकाल रखा था, जिससे खिड़की पर बने कुल और वंश के प्रतीक चिन्ह ढक जाएं। लेकिन फिर भी मैंने अपनी खिड़की से आती हुई रोशनी में उनको देख लिया था।
मैं हैरान था। मैं वापस मुड़ा और सीढ़ियां चढ़कर तेजी से होम्स के कमरे में गया। उतावली में मैंने कहा, होम्स, मुझे पता चल गया हमारा क्लाइंट कौन है। वो तो होम्स ने हाथ उठाकर मुझे रोकते हुए कहा, वो एक पक्का दोस्त और बहुत ही बहादुर सज्जन आदमी है। इससे ज़्यादा गहराई में हमें जाने की ज़रूरत नहीं है वॉटसन। इसके बाद मुझे नहीं पता कि जुर्म सिद्ध करने वाली उस कॉपी का किस तरह से इस्तेमाल किया गया। सर जेम्स ने इसका कोई ना कोई इंतज़ाम कर लिया होगा, या इस बात की ज़्यादा संभावना है कि ये नाजुक काम उस लड़की के पिता को सौंप दिया गया हो। जो भी हो, असली मतलब तो नतीजों से था। तीन दिन बाद मॉर्निंग पोस्ट अखबार में ये खबर छपी कि बैरन एडलबर्ट ग्रुनेर और मिस वॉयलेट डी मेरविल का विवाह नहीं होगा। उसी अखबार में मिस किटी विंटर पर तेजाब फेंकने के गंभीर अपराध में चलाए गए मुकदमे की पेशी की खबर भी छपी थी। मुकदमे में अपराध की गंभीरता को बहुत ही कम कर देने वाली ऐसी परिस्थितियां निकल आई थीं कि उसे इस अपराध के लिए कम से कम सजा दी गई। Sherlock Holmes के ऊपर भी चोरी का मुकदमा चलने की संभावना पैदा हो गई थी, लेकिन जब मकसद अच्छा हो और क्लाइंट काफ़ी बड़ा आदमी हो तो कठोर ब्रिटिश कानून भी लचीला बन जाता है। उस अपराध के लिए मेरा दोस्त आज तक कटघरे में खड़ा नहीं हुआ। दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी इसके बारे में अपनी राय शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। जल्दी ही एक और कहानी के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अलविदा।